दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में चुनाव है, विधानसभा का चुनाव, और चुनाव को लेकर के हर तरफ सरगर्मियां जोरों पर हैं। haryana के अंदर विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन का कार्य भी इस समय पूरी तेजी पर है। आज अगर कहें तो haryana के अंदर कई सीटों पर कई दिग्गजों ने नामांकन किए। पलवल में करण सिंह दलाल ने अपना नामांकन किया, फरीदाबाद के अंदर विपुल गोयल ने नामांकन किया बतौर bjp कैंडिडेट, तिगांव में राजेश नागर जो विधायक हैं उन्होंने अपना नामांकन किया भाजपा प्रत्याशी के रूप में, रेवाड़ी में जो विधायक हैं कैप्टन अजय यादव के बेटे चिरंजीव राव, उन्होंने अपना नामांकन किया। तो रेवाड़ी के अंदर जो विधायक हैं कोसली के लक्ष्मण सिंह यादव, उन्होंने भी अपना नामांकन किया। यानी कि आज एक तरह से धूम थी नामांकन पत्र दाखिल करने वाले नेताओं की। बड़ी संख्या में नेताओं ने नामांकन किए और ये कार्य अब अगले तीन दिन तक 10, 11 और 12 तारीख को जारी रहेगा। अभी कई पार्टियों की, यानी कि दोनों पार्टियां तो प्रमुख, भारतीय जनता पार्टी और congress, congress ने अभी तक मात्र 41 प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतारे हैं। 41 प्रत्याशी सामने आए हैं। उनचास सीटों पर अभी congress को अपने कैंडिडेट देना बाकी है, यानी कि आधी से भी चार ज़्यादा। भारतीय जनता पार्टी ने 67 सीटों पर, सड़सठ सीटों पर अपने कैंडिडेट दिए हैं। 23 सीटों पर अभी भाजपा के प्रत्याशी आने बाकी हैं। बाकी जो और रीजनल पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी ने भी आज 20 कैंडिडेट दिए। इनेलो, बसपा और जजपा, असपा जो और पार्टियां गठबंधन जो हैं, इनके भी प्रत्याशी धीरे धीरे आने शुरू हैं। इन सबके बीच में चर्चाएं हैं, राजनीतिक चर्चाएं हैं, और चर्चाएं ये हैं कि कौन कहां हल्का है, कौन कहां भारी है, किसकी कहां दाल गलेगी और किसको कहां परेशानी सामने आएगी। इस वीडियो में मैं आपसे haryana की दो प्रमुख विधानसभा सीटों की बात करूंगा और दोनों विधानसभा सीटें गुरुग्राम लोकसभा की हैं और दोनों विधानसभा सीटें जनसंख्या के हिसाब से, मतदाताओं के आधार पर haryana की सबसे बड़ी सीटों में शामिल हैं। एक तो सीट है बादशाहपुर, पांच लाख से ज्यादा मतों वाली ये विधानसभा सीट haryana की सबसे बड़ी विधानसभा सीट है मतदाताओं के आधार पर। और दूसरी सीट है गुरुग्राम की विधानसभा सीट। गुरुग्राम की विधानसभा सीट भी आप ये कहें कि बहुत बड़ी विधानसभा सीट है और haryana की ऐसी कुछ ही सीटें होंगी, दो चार ही, जिनके अंदर इतने वोट होंगे, लगभग सवा चार लाख के आसपास गुरुग्राम विधानसभा में वोट हैं। इन दोनों विधानसभा सीटों का जिक्र इसलिए कि इन दोनों ही विधानसभा सीटों पर, जहां गुरुग्राम में तो दोनों चेहरे आमने सामने पहली बार भिड़ेंगे congress और भारतीय जनता पार्टी के, congress और भाजपा के चेहरे पहली बार भिड़ेंगे। दोनों में सिमिलरिटी ये है, जो congress के कैंडिडेट हैं वो पिछला चुनाव गुरुग्राम से ही निर्दलीय लड़े थे और जो दूसरे कैंडिडेट हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो बादशाहपुर से निर्दलीय चुनाव लड़े थे। और अगर मैं आपसे बादशाहपुर की बात करूं, जो बादशाहपुर के अंदर दो जो विधायक के कैंडिडेट हैं congress और भारतीय जनता पार्टी के, दोनों ओबीसी समाज से हैं, दोनों यदुवंशी हैं और दोनों आमने सामने हैं, दोनों प्रतिष्ठित हैं। एक खांटी नेता हैं और एक उभरते हुए सितारे हैं बादशाहपुर के। आपसे अब पहले बात शुरू करता हूं मैं गुरुग्राम विधानसभा की। गुरुग्राम विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी ने जो अपना टिकट दिया है वो मुकेश शर्मा को दिया है, मुकेश पहलवान। मुकेश शर्मा एक अच्छे कारोबारी हैं, प्रॉपर्टी के कारोबारी हैं, बड़े उनके धंधे हैं, काम धंधे प्रॉपर्टी के खासकर, और लंबे समय से चुनावी तैयारी कर रहे थे। अगर आप आज से दो महीने तीन महीने पहले गुरुग्राम में गए हों तो ऐसा गुरुग्राम के अंदर कोई ही पोल दिखाई देगा जिस पर मुकेश शर्मा के फोटो ना टंगे हों। मुकेश शर्मा को टिकट मिलते ही भारतीय जनता पार्टी में भागम भाग शुरू हो गई, बगावत का दौर शुरू हो गया। जीएल शर्मा टिकट चाहते थे, जीएल शर्मा को टिकट नहीं मिला, उन्होंने पार्टी छोड़ दी, congress में शामिल हो गए। नवीन गोयल टिकट चाहते थे, नवीन गोयल को भी टिकट नहीं मिला, उन्होंने भी पार्टी छोड़ दी और निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में ताल ठोकने की तैयारी में है वो गुरुग्राम से। सुधीर सिंगला यहाँ के विधायक थे भारतीय जनता पार्टी के। सुधीर सिंगला अभी शांत हैं, खामोश हैं, क्या करेंगे कुछ पता नहीं। वैसे लगता नहीं है कि बगावत करेंगे, लेकिन अगर वो उदासीन रहेंगे तब भी भाजपा को दिक्कत होगी। अगर मैं गुरुग्राम विधानसभा का आपसे जातिगत समीकरण की बात करूं तो यहाँ सबसे अधिक संख्या में पंजाबी मतदाता हैं। पंजाबी मतदाताओं के बाद जो दूसरी संख्या है यहाँ पर वो वैश्य अग्रवाल मतदाता हैं। और अगर मैं ब्राह्मण मतदाताओं की बात करूं तो वो तीसरे नंबर पर आते हैं। इन तीनों कम्युनिटीज़ के अंदर अगर आप इनके तुलना करके चलें, पंजाबी समाज लंबे समय से मांग कर रहा था कि गुरुग्राम की विधानसभा की सीट उनको दी जाए, चाहे वो 2009 का चुनाव था, चाहे 2014 का चुनाव था, 19 का चुनाव था, चाहे अभी 24 का चुनाव है। और अगर आप कहें तो 2009 के चुनाव के बाद किसी पंजाबी चेहरे को पहली बार किसी राष्ट्रीय राजनीतिक दल ने चुनाव मैदान में उतारा है। 2009 में यहाँ से सुखबीर कटारिया चुनाव जीते थे निर्दलीय, और धर्मवीर गाबा जो यहाँ के खांटी नेता थे, स्वर्गीय धर्मवीर गाबा, चुनाव हार गए थे। धर्मवीर गाबा के बाद में कोई भी पंजाबी नेतृत्व नहीं आया। ये जरूर है कि मोहित ग्रोवर ने पिछला चुनाव निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर लड़ा। एक महीना पहले ही मोहित ग्रोवर congress पार्टी में शामिल हुए। दीपेंद्र हुड्डा ने उनको congress में शामिल कराया और अब उनको congress की पर्ची मिल गई। मैं आपको एक सिमिलरिटी और बताऊं, मुकेश शर्मा और मोहित ग्रोवर में दोनों का दावा था कि उनको चुनाव तो लड़ना है। अगर मुकेश शर्मा को भारतीय जनता पार्टी का टिकट नहीं मिलता तो उनको भी चुनाव लड़ना था, और मोहित ग्रोवर तो शायद लगता है कि congress में गई है टिकट की गारंटी पर थे।
अब दोनों को टिकट मिल चुका है। घमासान के अंदर सबसे प्रमुख बात यह है कि मुकेश शर्मा को भीतरघात और उदासीन नेताओं का सामना करना पड़ेगा। वहीं मोहित ग्रोवर एनर्जेटिक रूप में चुनाव मैदान में होंगे। मोहित ग्रोवर के सामने हालांकि सुखबीर कटारिया और कुलदीप कटारिया, ये दो कैंडिडेट इन्होंने आवेदन किया था टिकट के लिए। पंजाबी समाज से भी कई लोगों ने किया था, आशीष दुआ ने किया था, पंकज डावर ने किया था, लेकिन अभी तक भी वहां पर कोई भीतरघात या बगावत की बात सामने नहीं आ रही गुरुग्राम विधानसभा में congress के लिए। लेकिन इधर मुकेश शर्मा के सामने जीएल शर्मा पार्टी छोड़कर चले गए, नवीन गोयल सामने आ गए। हाँ, एक जरूर फील गुड कर सकते हैं भाजपा के लोग कि उमेश अग्रवाल जो यहाँ के 2014 से 19 में भाजपा के विधायक थे, जो आजकल आम आदमी पार्टी में है और संभवतः आम आदमी पार्टी के वो कैंडिडेट भी हों, ये जरूर है कि उमेश अग्रवाल की पत्नी और उनके बेटे को भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पार्टी में शामिल करा लिया। वो उनकी इंटरनल परिवार की बात क्या रही होगी, लेकिन भाजपा के लोग इससे फील गुड जरूर कर सकते हैं। अब बात आएगी कि चुनाव में आखिर होगा क्या, चुनाव में आखिर चलेगा क्या। मेरे गुरुग्राम की राजनीति को नज़दीक से समझने वाले एक मेरे परिचित मित्र से कल रात को बात हो रही थी, देर रात। वो बता रहे थे कि अगर मुकेश शर्मा कहीं नवीन गोयल के साथ में सेटिंग बिठा लेते, अगर उनका और नवीन गोयल का कहीं तालमेल सामंजस्य बैठ जाए तो चुनावी मुकाबला होना रोचक था। लेकिन अगर नवीन गोयल भी मैदान में हैं और इनके साथ साथ मुकेश शर्मा को तो टिकट मिल ही चुका है, और अगर इधर congress से मोहित ग्रोवर हैं, तो फिर चुनाव में वो रोचकता नहीं रहेगी। अगर मैं उनकी मानूं तो उनके लिहाज से, हालांकि चुनाव अभी चलेगा, चुनाव की नई बातें रोज सामने आएंगी, लेकिन ये ज़रूर है कि अगर राजनीतिक समीक्षकों की देखें तो वो इसको तीन पैमाने पर नापते हैं। पहली बात, भारतीय जनता पार्टी के अंदर टिकट मिलने के बाद जो बगावत और फिर उदासीनता और भीतरघात की उम्मीद। दूसरी बात, गुरुग्राम विधानसभा में congress द्वारा पंजाबी कार्ड का खेलना। और तीसरी प्रमुख बात, तीसरी बात यह है कि मुकेश शर्मा के साथ में अगर यही चला, अगर वहाँ पर अन्य पार्टियों की तरफ से अन्य कास्ट के लोग निर्दलीय लड़ रहे हैं जैसे नवीन गोयल, अगर ये वाकई हुआ तो फिर वहाँ पर नवीन गोयल और जीएल शर्मा जैसे नेता जो पार्टी छोड़ करके congress में शामिल हो गए या निर्दलीय चुनाव मैदान में होंगे, वो मुकेश शर्मा के लिए बड़ा सिरदर्द होंगे। अगर मैं आपसे बादशाहपुर की बात करूं तो बादशाहपुर विधानसभा के अंदर भी आप यही कह सकते हैं, जैसा मैंने आपको गुरुग्राम के लिए बताया कि भाजपा और congress के दोनों नेताओं की तरफ से ये तय था, जो कैंडिडेट हो गए, कि ये हर कीमत पे चुनाव मैदान में होंगे। दोनों को टिकट मिल गया। अगर बादशाहपुर की बात करते हैं, राव नरबीर सिंह को टिकट मिला है भारतीय जनता पार्टी का। राव नरबीर सिंह लगातार अपने तेवर दिखा रहे थे, लगातार भाजपा के आला कमान को, प्रदेश के नेताओं को और लोकल जो लीडरशिप है उसको आंख दिखा रहे थे।
कभी वो बोलते थे कि होडल से लेकर अटेली तक भाजपा एक भी सीट नहीं जीतेगी। कभी वो बोलते थे congress से चुनाव लड़ूंगा, कभी वो बोलते थे निर्दलीय चुनाव तो नहीं लड़ूंगा लेकिन चुनाव जरूर लड़ूंगा। कभी वो बोलते थे कि अगर भाजपा ने उनको टिकट नहीं दिया तो भाजपा का बुरा हाल होगा। अब ये उसको धमकी कहें, इसको चेतावनी कहें, इसको चुनौती कहें, और या इसको एक पुरानी कहावत है कि everything is fair love and war, यानी कि प्रेम और जंग में सब जायज़ है और चुनाव एक बहुत बड़ी जंग होती है। राव नरवीर सिंह ने वो सब किया, चुनाव के अंदर टिकट लेकर के आ गए। अब राव नरवीर सिंह के साथ आगे क्या, मैंने कल एक वीडियो आपसे शेयर किया था, आप इसे देख सकते हैं। इसके अंदर हमने आपसे कहा था कि राव नरवीर सिंह आंख दिखाकर टिकट तो ले आए, लेकिन आंख मिलाएंगे कैसे? मनीष यादव के अपने सुरताल होंगे, जहां वो टिकट मांग रहे थे। अगर बादशाहपुर में अगला मैं कैंडिडेट कहूं तो जवाहर यादव के अलग सुरताल होंगे, जवाहर यादव भी टिकट मांग रहे थे। अगर अगला नाम कहूं तो सुधा यादव तो भरी पंचायत भरी बैठक के अंदर जो भाजपा की सीईसी की बैठक थी उसमें कह चुकी थी कि ऐसे नेता जो धमकी दे रहे हैं इनसे बचा जाए। राव इंद्रजीत सिंह और राव नरवीर सिंह का तो 36 का आंकड़ा पुराना है, आज की बात नहीं है। इस लिहाज से ये तमाम बड़े चेहरे, तमाम नेता अगर भीतरघात पर होंगे, बगावत पर होंगे या उदासीन होंगे तो उस स्थिति में राव नरवीर सिंह को कितना फ़ायदा मिल सकता है। अगर बात congress की करें तो congress के जो कैंडिडेट हैं वर्धन यादव, नए चेहरे हैं, वो फ्रेश चेहरा है बिल्कुल। वर्धन यादव के साथ एक समस्या बड़ी आएगी। वर्धन यादव हालांकि लोकसभा चुनाव में भी दावेदारी कर रहे थे, लेकिन वर्धन यादव के पास कोई मजबूत टीम दिखाई नहीं पड़ती। चुनाव मैदान में तो उतर गए और इतनी बड़ी विधानसभा सीट जिसके अंदर लगभग पाँच लाख दस बारह हजार वोट हों, जहां चुनाव जीतने के लिए गिनती शुरू दो लाख से होनी हो, उस स्थिति के अंदर वहां उस चुनाव क्षेत्र के अंदर एक तरह से समीकरण बिठा पाना बड़ा टफ होता है। लेकिन मैंने आपको बताया कि वर्धन यादव तैयारी तो लोकसभा की भी कर रहे थे। राज बब्बर साहब को जब टिकट मिला तो वर्धन यादव भी लाइन में थे, दावेदारी में थे। congress के बड़े नेता, चाहे वो राहुल गांधी हैं, चाहे वो प्रियंका गांधी वाड्रा हैं, चाहे वो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, वो सबके पास वर्धन यादव का नाम है। बड़े औद्योगिक परिवार से आते हैं, अपना परिवार भी और ससुराल पक्ष भी, दोनों एक औद्योगिक परिवार से आते हैं। लेकिन इस सबके बावजूद भी क्या वर्धन यादव ओबीसी मतदाताओं में कितनी सेंध लगा पाएंगे जब सामने राव नरबीर सिंह जैसा खांटी नेता है? और उसके बाद में अगर कहेंगे तो फिर जो congress से टिकट मांग रहे थे, चाहे वो राम राव कमलवीर हों, चाहे वो राव धर्मपाल, स्वर्गीय राव धर्मपाल के बेटे हों, ये तमाम जो नेता थे ये कितना सहयोग करेंगे या फिर वर्धन यादव को भी भीतरघात झेलनी पड़ेगी? ये बहुत सारी बातें हैं, खासकर बादशाहपुर विधानसभा क्षेत्र में। इसलिए मैंने आपसे इन दोनों विधानसभा क्षेत्रों का जो haryana के बड़े क्षेत्र हैं इनका मैंने आपसे जिक्र किया। जो हमारे गुरुग्राम जिले के और गुरुग्राम लोकसभा के सहित haryana के सुधी दर्शक हैं, वो जरूर बताएं कि क्या बादशाहपुर के अंदर राव नरवीर सिंह और वर्धन यादव के बीच चुनावी भिड़ंत कैसी होगी।
मुकेश पहलवान जो चुनाव गुरुग्राम विधानसभा से लड़ रहे हैं, जो भाजपा के प्रत्याशी हैं, उनको कितना भीतरघात का सामना करना पड़ेगा? और अगर गुरुग्राम विधानसभा में जो congress और भाजपा यानी कि मोहित ग्रोवर और मुकेश पहलवान और दूसरी तरफ बादशाहपुर में राव नरवीर सिंह और वर्धन यादव के बीच चुनावी भिड़ंत कैसी होगी, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.